सेकेंड हैंड स्मार्टफोन्स में सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग smartphone है इस टाइम पर iPhone XS। काफ़ी सारे मैसेजेस और कमेंट्स भी आ रहे हैं iPhone XS को लेकर कि क्या 2024 में इस smartphone को सेकेंड हैंड लेना सही रहेगा या फिर नहीं। इसको लेकर मैंने एक वीडियो भी अपलोड किया था, आप लोगों ने उस वीडियो को काफ़ी पसंद भी किया है। कुछ दिन पहले मैंने कम्युनिटी पोस्ट पर एक क्वेश्चन पूछा था, पोल में मैंने एक पोल शेयर किया था जिसमें मैंने पूछा था कि कौन सी नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँ, iPhone XS camera review या फिर iPhone XS BGMI review. तो 80% लोगों ने iPhone XS BGMI review पर वोट किया था, इसीलिए आज की इस वीडियो में मैं iPhone XS का BGMI review करने वाला हूं। Graphics, FPS and lags if there is any. इस वीडियो में मैं आपको iPhone XS के प्रोज एंड कॉन्स दोनों बताऊंगा। सबसे पहले अगर प्रोज की बात करूं तो इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। iOS 12 आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा, upgradable to iOS 18। Apple A12 Bionic chipset की वजह से काफ़ी ज़्यादा कमाल का गेम प्ले आता है, बहुत ही ज़्यादा शानदार गेमिंग एक्सपीरियंस। चलिए देखते हैं, सबसे पहले सेटिंग्स में जाकर Graphics में आपको इसके दिखाता हूं कि मैक्स कहां तक जाते हैं। HDR पर आप देख सकते हैं कि फ्रेम रेट एक्सट्रीम पर है। अल्ट्रा HDR मैंने अभी तक डाउनलोड नहीं किया है, लेकिन अल्ट्रा HDR पर लगाते ही फ्रेम रेट अल्ट्रा पर आ जाता है। Graphics HDR frame rate extreme पर लगाकर मैं आपको क्लासिक में गेम प्ले दिखाऊंगा, उसके बाद मैं आपको TDM में भी गेम प्ले दिखाऊंगा और कैसा Graphics है सारी चीज़ें मैं आपको डिटेल में दिखाने वाला हूं। सेटिंग्स में कुछ और चेंज मैं नहीं करूंगा, बाकी वही बेसिक सेटिंग्स रहेंगी और मैं यहां पर अब गेम शुरू करने वाला हूं। क्लासिक रैंक्ड मैच है, इवेंट मोड में ही मैं आपको गेम प्ले दिखाऊंगा। यहां पर आप देख सकते हैं कितनी जल्दी गेम ओपन होगा और सबसे पहले लॉबी में कौन सा पहुंचता है, मेरा आएगा फर्स्ट नंबर पे या फिर कोई और, इस बात से भी आपको इसकी स्पीड और परफॉर्मेंस का आइडिया लग जाएगा। तो यहाँ पर देखिए लोडिंग हो रही है अभी और थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लगेगा गेम को ओपन होने में। वीडियो को मैं बिल्कुल भी कट नहीं करूंगा, बिल्कुल एज इट इज़ रिकॉर्डेड है, कोई भी एडिटेड बीच में कोई क्लिप कहीं से डाल दी हो उठाकर, ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर गेम ओपन हो गया है और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये वाला मेरा जो फर्स्ट नंबर पे है यही है मेरा, और सबसे पहले लॉबी में मेरा ही आया है। तो यहाँ से भी आपको एक अंदाज़ा लग सकता है कि आईफोन से जब भी आप गेम खेलेंगे तो मेरे ख्याल से तो आप फर्स्ट नंबर पर ही रहने वाले हैं, क्योंकि आपका लॉबी में सबसे पहले कैरेक्टर आपका ही पहुंचेगा। गेम स्टार्ट होने से पहले ही यहीं से आप नोटिस कर सकते हैं कि Graphics कितने अच्छे हैं। आप शेडोज़ पर ध्यान दीजिए और जो मेटेलिक जो स्ट्रक्चर्स आपको दिख रहे हैं आप उन पर ध्यान दीजिए। काफ़ी अच्छे से मतलब हर एक चीज़ आपको क्रिस्प एंड क्लियर बिल्कुल साफ आपको दिखेगी। गेमिंग के लिए इस smartphone का साइज़ भी बहुत ही ज़्यादा कंपेटेबल है, तो आपको खेलते टाइम ऐसा नहीं लगेगा कि आप बहुत ही छोटे किसी smartphone में खेल रहे हो, जैसा कि नॉन प्रो वेरिएंट्स में आपको आई आईफोन 12 या फिर 11 या फिर 13 में लगता है। 60 हर्ट्ज की डिस्प्ले है तो आपको मैक्सिमम फ्रेम्स पर सेकंड जो आपको FPS दिखेगा वो आपको 60 हर्ट्ज तक ही दिखेगा। इसके अलावा फ्लक्चुएट करेगा 55 से 60 हर्ट्ज के बीच में। अब आप ये मत समझिएगा कि 60 हर्ट्ज फ्रेम रेट काफ़ी कम है एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स में, तो 120, 144 हर्ट्ज तक मिल रहा है। तो मैं आपको बता दूं कि ये एप्पल का smartphone है। यहाँ पर आप नंबर्स मत देखिए, आप क्वालिटी देखिए, क्योंकि एप्पल क्वालिटी प्रेफर करता है ओवर क्वांटिटी। और मैं ये लाइन लगभग हर एक एप्पल के smartphone के रिव्यू वीडियो में बोलता हूँ। लोएस्ट फ्रेम रेट जो मैंने क्लासिक मोड में देखा है वो 55 हर्ट्ज है, तो यानी आपका फ्लक्चुएट करेगा 55 हर्ट्ज से 60 हर्ट्ज के बीच में, जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, एक्सेलेंट परफॉर्मेंस है इतना पुराना smartphone होने के बाद भी।
हर एक चीज़ यहाँ से आप नोटिस करिए किस तरीके से यहाँ पर आपको कोई फ्रेम रेट अभी तक फ़िलहाल ड्रॉप नहीं हुआ है। और यहाँ पर मैं जॉर्जोपोल के पास में ही आया हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इवेंट है, तो इवेंट में ही मैं यहाँ पर उतर रहा हूँ। यहाँ पर कोई भी आपको प्रॉब्लम अभी तक फ़िलहाल नहीं दिखी है। नीचे की साइड आप देखिए जो क्लिफ्स हैं, जो रिवर के साइड में जो क्लिफ्स हैं, सब कुछ आपको क्लियर दिखेंगी। घर देखिए आप, डोर्स आपको इतने ऊपर से ही बिल्कुल साफ दिखेंगे। और यहाँ पर क्योंकि ये आईडी न्यू है तो यहाँ पर एनिमीज ज़्यादा नहीं है, इस वजह से शायद आपको लगे कि इसी वजह से फ्रेम रेट ड्रॉप नहीं हुआ है। तो मैं आपको बता दूं कि अगर मैं एकदम बिजिएस्ट में भी उतरूंगा तो भी वहाँ पर भी ज़्यादा ग्लिच लैग नहीं करेगा, फ्रेम रेट ज़्यादा ड्रॉप नहीं होता है। गेम प्ले को आप इग्नोर करिएगा क्योंकि जो कैमरा जिससे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो बिल्कुल मेरे मुंह के सामने है, तो मैं इस पर ज़्यादा सही से देख नहीं पा रहा हूँ। तो इसी वजह से आप गेम प्ले को थोड़ी देर के लिए इग्नोर करिएगा और आप सिर्फ यहाँ पर परफॉर्मेंस और बाकी सारी चीज़ों पर ही ध्यान दीजिएगा।
2018 में ये smartphone लॉन्च हुआ था, आज से लगभग छः साल पहले, और बहुत ही ज़्यादा अच्छा है अभी भी। छः साल बाद आपको इतना अच्छा एक्सपीरियंस दे रहा है, गेमिंग एक्सपीरियंस, आपको Graphics इतने अच्छे दे रहा है, आपको फ्रेम रेट ज़्यादा ड्रॉप नहीं हो रहा है। अगर आप बहुत ही ज़्यादा इंटेंस गेमिंग करेंगे तब आपका फ्लक्चुएशंस आपको देखने को मिलेंगे, कहीं कहीं पर आपका फ्रेम ड्रॉप हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप नॉर्मल गेमिंग करेंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। हाँ, कुछ प्रॉब्लम्स आएंगी जिसके बारे में मैं बाद में बात करने वाला हूँ। आईफोन्स में एक और आपको जो बहुत ही ज़्यादा शानदार चीज़ मिलने वाली है लगभग हर एक आईफोन में, तो अगर आप जब भी खेल रहे होंगे गेम और आपका कोई एनिमी होगा, जब आप उस पर फायर करेंगे तो फायर रेट इतना ज़्यादा शानदार है कि अगर आपकी 4-5 बुलेट्स भी उसको जाकर के टच करेंगी तो वो फ़ौरन नॉक हो जाएगा। अगर आप एंड्रॉयड में देखते हैं तो आप एक मैगजीन आपकी कम से कम 10 एमओज यानी आपकी आधी मैगजीन आपकी खाली हो जाती है तब जाकर के कहीं एनिमी नॉक होता है। लेकिन आईफोन में अगर आपकी 5 भी लग गई ना तो एनिमी फ़ौरन नॉक हो जाएगा। ये चीज़ मैं आपको अभी टीडीएम में ज़्यादा अच्छे से करके दिखाऊंगा क्योंकि वहाँ पर एनिमीज ज़्यादा होते हैं, तो मैं आपको वहाँ पर दिखा पाऊंगा कि कैसे पाँच ही बुलेट्स में आपका एनिमी जो है वो फिनिश हो जाएगा। अभी यहाँ पर इतने सारे एनिमीज हैं नहीं, तो यहाँ पर मैं उस पॉइंट को अभी प्रूव नहीं कर पाऊंगा। आईफोन 11 के कंपैरिजन में ये smartphone काफ़ी ज़्यादा बेटर है। न्यू आईडी है यहाँ पर, इसीलिए एनिमीज दिख नहीं रहे हैं। ये बॉट है अभी जिसको मैं मारने वाला हूँ, लेकिन अगर मैं आईफोन 11 से कंपेयर करूँ तो आईफोन 11 के कंपैरिजन में iPhone XS काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो अगर आप आईफोन 11 लेने की सोच रहे हैं तो मैं आपको ये बताऊँगा कि आप आईफोन 11 ना लेकर के iPhone XS ले लीजिएगा।
वीडियो को यहाँ पर मैंने थोड़ा कट किया है क्योंकि मैं आपको एक बहुत ही ज़्यादा शानदार फीचर दिखाने वाला हूँ। इसके लिए आपको सेटिंग्स में जाना होगा, कस्टमाइज बटन्स और बीच वाला जो ऑप्शन है यहाँ पर जाकर के इनेबल थ्री डी टच वाले बॉक्स पर आपको टिक करना है। यहाँ पर आप सेंसिटिविटी भी सेट कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपके smartphone की राइट हाफ डिस्प्ले ट्रिगर का काम करेगी,
यानी अब आपको कोई भी थ्री फिंगर या फोर फिंगर के खेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप सिर्फ राइट हाफ डिस्प्ले में राइट वाले थंब से जब भी आपको फायर करना हो थोड़ा सा डिस्प्ले को आपको थोड़ा ज़्यादा प्रेशर से प्रेस करना होगा और आपकी फायरिंग होने लगेगी। एमिंग करिए, जब भी फायर करना है थोड़ा हल्का सा ज़्यादा प्रेस कर दीजिए, यानी बिल्कुल ही ट्रिगर की तरह आपका काम करेगा। राइट वाला फिंगर आपका एमिंग और फायरिंग दोनों एक साथ करेगा बिना आपको थ्री फिंगर या फोर फिंगर किए। तो अगर आपका स्क्वाड सामने पड़ जाएगा तो आप स्क्वाड को भी बहुत ही आराम से ख़त्म कर पाएंगे अगर आपके थोड़े बहुत भी गेमिंग स्किल्स हैं तो। थ्री डी टच का बहुत ही ज़्यादा फायदा है। आईफोन सेवन प्लस में भी ये था, लेकिन iPhone XS के बाद से एप्पल ने इसको डिसकंटिन्यू कर दिया है। तो ये लास्ट सीरीज़ है जिसमें आपको ये वाला फीचर देखने को मिलेगा।
क्लासिक के बाद अब मैं आपको टीडीएम का गेम प्ले दिखाने वाला हूँ। क्योंकि टीडीएम एक लाइटर मोड है तो यहाँ पर Graphics और भी ज़्यादा अच्छे दिखते हैं। तो पहले आप टीडीएम का एक गेम प्ले देख लीजिए, उसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे। ये देखिए यहाँ पर रिकॉइल कितना ज़्यादा अच्छा कंट्रोल हुआ है। यहाँ पर एकदम मतलब फोर एक्स लगा करके ए के एम में भी आपको ज़्यादा रिकॉइल नहीं देखने को मिलेगा। इसी फायर रेट की मैं बात कर रहा था, यहाँ पर दो एनिमीज़ को कुछ ही बुलेट्स में फिनिश कर दिया।
ये चीज़ आपको एप्पल के लगभग हर एक smartphone में मिलेगी। आपको ऐसा लगेगा कि जैसे आपने जैसे ही फायर बटन पे क्लिक किया वैसे ही जाकर के बुलेट्स लग गई और सामने वाली एनिमी नॉक हो गई या फिनिश हो गई। और एक चीज़ और जो इस smartphone में, एप्पल के स्मार्टफोन्स में बहुत ही ज़्यादा अच्छी है कि जब आप गेमिंग करेंगे तो आप जैसे किसी घर के पीछे, जैसे यहाँ पर कंटेनर के पीछे अगर आप खड़े हैं, और कभी-कभी एंड्रॉयड स्मार्टफोन्स में ऐसा लगता है कि आप कंटेनर के पीछे आ गए लेकिन फिर भी आपको एनिमी मार देता है, तो आपको आईफोन्स में ऐसा नहीं मिलेगा। आपका इंटरनेट अगर सही चल रहा होगा तो आपके साथ ऐसा कभी भी इशू नहीं होगा। अगर आप कंटेनर के पीछे आपके आईफोन में दिखा रहा होगा तो आप कंटेनर के पीछे ही होंगे और आपको कोई भी बुलेट नहीं लगेगी।
अब आप थोड़ी देर गेम प्ले एंजॉय करिए, इसके बाद मैं आपको इसके कॉन्स के बारे में बताऊंगा, क्योंकि तारीफ तो इसकी काफ़ी देर से हो गई है और अब इसकी बुराई की भी बारी है, क्योंकि इसमें काफ़ी सारी कमियां भी हैं। ऐसा नहीं है कि बेस्ट एंड बेस्ट smartphone है और कोई भी कमी नहीं है, कोई चीज़ परफेक्ट नहीं होती, तो इसमें भी काफ़ी सारी कमियां हैं और इसके बारे में हम बस कुछ देर में बात करने वाले हैं।
अब कॉन्स की अगर बात करूं तो इस फ़ोन में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि अगर आप एक घंटे तक गेम खेल रहे हैं टीडीएम तो आपका नॉर्मली चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन डेढ़ घंटे से ज़्यादा, एक डेढ़ घंटे से ज़्यादा अगर आप गेमिंग करेंगे तो आपके फ़ोन की दम निकलने लगेगी। यही सेम क्लासिक मोड के लिए भी अप्लाई होता है। अगर आप एक डेढ़ घंटे तक नॉर्मल गेमिंग करेंगे तो कुछ नहीं, आपका फ़ोन आराम से चलेगा, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देगा, फ्रेम रेट आपका बहुत ही शानदार रहेंगे। लेकिन डेढ़ घंटे से ऊपर जैसे ही आप पहुंचेंगे और आप इंटेंस गेमिंग मोड में पहुंचेंगे, वैसे ही आपके फ़ोन की दम निकलने लगेगी। फ्रेम रेट्स ऐसे ड्रॉप होंगे कि आपको फिर खेलने में मुश्किल होगी, ब्राइटनेस आपकी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी और आपका फ़ोन एकदम से झटके लेने लगेगा जैसे फ़ोन की दम निकल रही हो। दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो है हीट होने की। आपका फ़ोन बहुत ही ज़्यादा, iPhone XS बहुत ज़्यादा गर्म होता है, हद से ज़्यादा। तो अगर आप इसमें ज़्यादा देर तक गेमिंग करेंगे तो आपका फ़ोन बहुत गर्म होने लगेगा। लेकिन इसका एक सोल्यूशन भी है, अगर आप कूलेंट्स खरीद सकते हैं तो आप एक कूलेंट मंगवा लीजिए जिसको आप फ़ोन के नीचे लगा करके अगर आप गेमिंग करेंगे तो आपकी परफॉर्मेंस ठीक रहेगी, अगर आपका फ़ोन ठंडा रहेगा तो। तो अगर आप इसको लाइव स्ट्रीम करने के लिए लेना चाह रहे हैं या फिर आप गेमिंग पर्पस से ही लेना चाह रहे हैं तो मैं आपको ये फ़ोन बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। तीसरी प्रॉब्लम बैटरी को लेकर के भी है। तो अगर आपका फ़ोन हीट करेगा तो सिर्फ परफॉर्मेंस पर ही नहीं बल्कि बैटरी पर भी काफ़ी असर पड़ता है और बैटरी बहुत ही जल्दी ड्रेन हो जाती है। इसके अलावा कोई और प्रॉब्लम इस फ़ोन में है नहीं। काफ़ी अच्छा smartphone है, छः सात साल पुराना होने के बाद भी आपको काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देता है। आप किसी भी इस टाइम के अच्छे महंगे एंड्रॉयड smartphone से इसका कंपेयर कर सकते हैं, अभी भी काफ़ी बेटर गेम प्ले आपको iPhone XS में मिलेगा।
iOS 18 को लेकर भी कुछ कमेंट्स आए थे कि क्या iOS 18 सपोर्ट करेगा और स्टेबल होगा या फिर नहीं। तो iOS 18 iPhone XS में मिलेगा, अपग्रेडेबल होगा iPhone XS, लेकिन स्टेबल नहीं होगा क्योंकि अभी वो लेटेस्ट है। काफ़ी टाइम लगता है नए iOS वर्जन को स्टेबल होने में, जैसे कि iOS 17 अब कहीं जाकर के स्टेबल हो पाया है। सिमिलरली iOS 18 भी स्टेबल नहीं होगा जब तक उसमें आपको और अपग्रेड्स नहीं मिलेंगे, बग फिक्सेस या फिर इम्प्रूवमेंट्स, तब तक आपका स्टेबल नहीं होगा। तो इसीलिए मैं रिकमेंड करूंगा कि आप iOS 17 में ही रखिएगा।
इसके अलावा मैं iPhone XS का एक डिटेल्ड रिव्यू भी अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने बताया है कि क्या iPhone XS को 2024 में लेना सही रहेगा या फिर नहीं। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, अगर आप देखना चाहें तो जाकर के देख सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye till then.